Hello everyone, welcome to our channel. काफ़ी समय बाद आज ये वीडियो आ रही है। टेलीग्राम ग्रुप पे आप में से कुछ लोग की रिक्वेस्ट आई थी कि rpsc का सोल्यूशन डालने के लिए, तो ये क्वेश्चन पेपर मुझे इसी स्टूडेंट ने सेंड किया है। तो अभी मैं इसके कुछ क्वेश्चंस आपको इसका सोल्यूशन बताऊंगी और इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी ही आएगा। तो अभी देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित समाजशास्त्रियों में से कौन the decomposition of sociology पुस्तक के लेखक हैं? तो इसका जो आंसर है वो मेरे हिसाब से इरविन लुई हेरोविट्स होना चाहिए, फर्स्ट आंसर होना चाहिए इसका। अगला प्रश्न है, सम्मान की तुलनात्मक डिग्री पर आधारित सदस्यता वाले पारिस्थितिकी समूह की विशिष्ट विशेषता कहलाती है। जीवन शैली, जीवन अवसर, अंतःक्रिया का पैटर्न या सांस्कृतिक क्षमता। तो पारिस्थितिकी समूह की बात हो रही है, स्टेटस ग्रुप की बात हो रही है, वेबर से रिलेटेड क्वेश्चन है और स्टेटस ग्रुप की बात हो रही है, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा जीवन शैली। नेक्स्ट देखते हैं, मैक्स वेबर का नौकरशाही का विश्लेषण किसका उदाहरण है? मैक्रो sociology, मेसो sociology या फिर ग्लोबल sociology या माइक्रो sociology. तो नौकरशाही की बात हो रही है, एक तरीके से व्यवस्था तंत्र और इन सब चीज़ों की बात है। यहाँ पर मैक्रो sociology हो जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब कोई आदिवासी समूह किसी कारणवश दो अर्धांशों में बंट जाता है तब इनमें से समूह का प्रत्येक भाग क्या कहलाता है? तो अगर कोई आदिवासी समूह है और वो किसी कारणवश दो अर्धांशों में बंट गया है तो उसको हम कहेंगे अर्धांश यानी कि मोइटी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जॉर्ज सिमेल के कार्य की रुचि का क्षेत्र नहीं है? द्वंद्वात्मक सोच, व्यक्तिगत चेतना, किशोर अपराध, फैशन। तो सिमेल जो है इन्होंने किशोर अपराध इस पर कोई कार्य नहीं किया है, तो यहाँ पर सी जो थर्ड ऑप्शन है ये मेरे हिसाब से सही होना चाहिए। अगला प्रश्न है, कल्चरल हिस्ट्री ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? तो कल्चरल हिस्ट्री ऑफ इंडिया ये काफ़ी फेमस बुक है ए एल बॉसम की। यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है ये आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक हर्बर्ट स्पेंसर द्वारा नहीं लिखी गई है? तो हर्बर्ट स्पेंसर की बुक नहीं है। तो देखिए social statistics, first principle, descriptive sociology ये तीनों किताबें इनकी हैं, लेकिन ओरिजिन्स एंड डेस्टिनेशंस ये इनकी बुक नहीं है। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है ये सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं, किसकी मान्यता है कि वर्गों के बीच संघर्ष इतिहास का इंजन है जो समाज को क्रांति और पुनर्गठन की ओर ढकेलता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, वेबर, क्रोज, कोजर और डेरेनडॉर्फ। तो वर्ग संघर्ष को इतिहास का इंजन ये किसने कहा है? तो आसान सा प्रश्न है, कार्ल मार्क्स यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार आधुनिक समाज निम्नलिखित में से कौन से तीन चरणों से गुजरा है? तो स्पेंसर ने जो आधुनिक समाज है यहाँ तक पहुँचने के तीन चरण बताए हैं, जिनमें से उन्होंने बताया था आदिम, जंगली और औद्योगिक। तो यहाँ पर जो आपका फोर्थ ऑप्शन है ये जो है ये करेक्ट हो जाएगा, ये वाला। अगला प्रश्न है, जाति प्रथा की उत्पत्ति का आदिम संस्कृति का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? K M Kapadia, Yogesh Atal, G S Ghurye, J H Hutton. तो आदिम संस्कृति यानी माना का जो सिद्धांत है ये जे एच हट्टन ने दिया था, जाति से संबंधित। अगला प्रश्न देखते हैं, सबसे पहले किसने संदर्भ समूह की अवधारणा का प्रयोग निम्न वर्ग के बच्चों के द्वारा उच्च वर्ग के बच्चों के व्यवहार के अनुरूप ही व्यवहार करने की व्याख्या के लिए किया था? तो संदर्भ समूह की अवधारणा का सबसे पहले यूज पूछ रहा है, सबसे पहले पूछ रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा हर्बर्ट हाइमन। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस हिंदू विवाह को माता पिता द्वारा निश्चित किया जाता है एवं पिता द्वारा कन्या को वस्त्र, अलंकार आदि से सुसज्जित करके दान के रूप में वर को दिया जाता है? तो यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग जो आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए ब्रह्म विवाह, क्योंकि अरेंज मैरिज एक तरीके से यहाँ पर बात हो रही है और पिता द्वारा कन्या को वस्त्र, आभूषण, अलंकार आदि से सुसज्जित करके दान के रूप में एक सुयोग्य वर को दिया जाता है। तो अगर दैव विवाह होता तो थोड़ा डाउट रहता मुझे, लेकिन यहाँ पे नहीं है तो ब्रह्म विवाह सीधा सीधा आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ये किनका मत है, क्या घरेलू काम उत्पादक है, क्या नवीन पीढ़ी जो श्रमिकों की है जो बढ़ाने में एवं वर्तमान पीढ़ी के लालन पालन में महिलाएँ अधिशेष अथवा अधिशेष मूल्य को उत्पादित करती हैं, क्या घरों में महिलाएँ शोषित के साथ साथ दमनित भी हैं, ये कथन किसका है? तो ये एग्जैक्ट डेफिनेशन तो मुझे नहीं मिल पा रही है, लेकिन मुझे लग रहा है इसका जो आंसर होगा वो सेकंड होगा, सोमा चिटनिस। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार वेबर के तार्किकता के चार प्रकारों में से नहीं है? व्यवहारिक बुद्धिसंगतता, औपचारिक बुद्धिसंगतता, वास्तविक बुद्धिसंगतता या फिर व्यक्तिपरक बुद्धिसंगतता। तो वेबर ने चार प्रकार की तार्किकता बताई है, लेकिन सब्जेक्टिव रैशनैलिटी यानी व्यक्तिपरक बुद्धिसंगतता की बात नहीं की है।
तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने साइबर अपराधों की रोकथाम हेतु सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम किस वर्ष पारित किया है? तो ये आसान सा प्रश्न है और उत्तर हो जाएगा सन 2000। अगला प्रश्न है, communities in the study of social conflict पुस्तक के लेखक कौन है? तो communities in the study of social conflict ये जो पुस्तक है ये है लेविस कोजर की। पहला आंसर यहाँ पर, पहला ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मेलविन एम ट्यूमिन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया सामाजिक स्तरीकरण की व्यवस्था को बनाए रखने के साथ संबद्ध नहीं है? तो ट्यूमिन ने देखिए परिस्थितियों के विभेदीकरण की बात की है, परिस्थितियों के रैंकिंग की बात की है और मूल्यांकन की भी बात की है, लेकिन यहाँ पे एकजुटता की बात नहीं की है। तो जो ये थर्ड ऑप्शन है ये यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न है, ट्रीटीज ऑन जनरल sociology ये पुस्तक के लेखक कौन है? तो ट्रीटीज ऑन जनरल sociology जो पुस्तक है इसके लेखक यहाँ पे जो सही उत्तर होगा वो होगा विलफ्रेडो परेटो। परेटो की ये बुक है। पहला जो ऑप्शन है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न, किसने नीलगिरी की टोडा जनजाति पर अध्ययन किया है? तो नीलगिरी की जो टोडा जनजाति है इस पर जो अध्ययन किया है वो किया है रिवर्स ने। तो डब्ल्यू एच आर रिवर्स ने किया है। ये आसान सा प्रश्न था। फोर्थ ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसके अनुसार समाज का इतिहास सामाजिक जीवन की बढ़ती बौद्धिकता और मुद्रा अर्थव्यवस्था के सिद्धांतों के प्रभाव को गहरा करने का इतिहास है? तो देखिए एक बार फिर से प्रश्न को पढ़ेंगे। समाज का इतिहास जो है सामाजिक जीवन की बढ़ती बौद्धिकता और मुद्रा अर्थव्यवस्था यानी मनी इकोनॉमी। तो यहाँ पर मनी इकोनॉमी, प्रभु प्रकाश, ये सारे जो कॉन्सेप्ट हैं ये मैंने सिमेल की एक वीडियो बनाई थी उसमें बताया था। तो यहाँ पर जॉर्ज सिमेल जो है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसका मानना है कि समाजशास्त्रियों को प्राथमिक रूप से सामाजिक अंतःक्रिया के स्वरूपों और प्रकारों का अध्ययन करना चाहिए? तो स्वरूपात्मक संप्रदाय और अंतःक्रिया के स्वरूपों का अध्ययन करना चाहिए, ये सेम ही है। यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जॉर्ज सिमेल। अगला प्रश्न है, भारत में स्टारबक्स कॉफ़ी हाउस की उपस्थिति संस्कृति के किस पहलू का संकेत है? नवाचार, वैश्वीकरण, प्रसार या फिर सांस्कृतिक सापेक्षवाद। तो स्टारबक्स मान लीजिए अगर भारत में है या फिर भारत की कोई कंपनी अगर ऐसे जाती है बाहर, तो एक तरीके से ये ग्लोबलाइजेशन है, तो यहाँ पे वैश्वीकरण हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक समिति की विशेषता नहीं है? विशिष्ट उद्देश्य, व्यक्तियों का समूह, अनिवार्य सदस्यता या फिर पारस्परिक सहयोग। तो समिति, समुदाय, संस्था, ये सब पीजीटी वाले लेक्चर्स में मैंने इस पर डिटेल वीडियो बनाई हुई थी। तो यहाँ पर व्यक्तियों का समूह होता है, विशिष्ट उद्देश्य भी होंगे और सहयोग भी रहेगा, लेकिन जो सदस्यता होती है वो ऐच्छिक होती है। तो यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 कब से प्रभावी हुआ? तो धन शोधन निवारण अधिनियम जो है ये प्रभावी हुआ है 1 जुलाई 2005 से। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन जो है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रूडोल्फ एवं रूडोल्फ के अनुसार बुलक कैपिटलिस्ट का तात्पर्य क्या है? मध्यम किसान, बड़े भूमिपति, जमींदार या फिर स्वतंत्र किसान। तो रूडोल्फ और रूडोल्फ के अकॉर्डिंग जो बुलक कैपिटलिस्ट है इसको हम कहेंगे स्वतंत्र किसान या इंडिपेंडेंट कल्टीवेटर्स। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन जो है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस चरण में आनुभविक ज्ञान का उपयोग सामाजिक विश्व को समझने और एक बेहतर समाज बनाने के लिए किया जा सकता था? प्रत्यक्षवादी चरण, तत्वशास्त्रीय चरण, धर्मशास्त्रीय चरण या फिर भौतिक चरण। तो ये कॉम्टे से प्रश्न है और अगस्त कॉम्टे ने तीन चरण बताए थे, जिसमें से यहाँ पे बात हो रही है आनुभविक ज्ञान का उपयोग सामाजिक विश्व को समझने के लिए, यानी हम जो फील कर रहे हैं, जो हम वैज्ञानिक तरीके से अनुभव कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो चरण हो जाएगा वो हो जाएगा प्रत्यक्षवादी चरण। अगला प्रश्न है, विसामान्य व्यवहार सिर्फ ऐसा व्यवहार नहीं है जो मानदंड का उल्लंघन करता है, यह एक ऐसा व्यवहार है जिसका उल्लंघन करता उसकी ओर अभिमुख होकर करता है, यह अभिप्रेरित उल्लंघन है। ये कथन किसका है? तो विसामान्य व्यवहार या डेविएंट बिहेवियर की ये जो परिभाषा है ये मेरे ख्याल से एच एम जॉनसन की है। यहाँ पर मैं फोर्थ ऑप्शन के साथ जाऊंगी। अगला प्रश्न है, कार्ल मार्क्स ने उत्पादन के तरीके की व्याख्या किस पुस्तक में की है? The poverty of philosophy, a contribution to the critique of political economy, the German ideology या फिर दास कैपिटल। तो मोड ऑफ प्रोडक्शन की बात इन्होंने किस में की है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा आपका दास कैपिटल। एक सेकेंड, फोर्थ ऑप्शन जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। पियरे बोर्दियो के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक विशेष प्रकार के पर्यावरण जैसे वर्गीय स्थिति की अस्तित्व विशेषताओं की निर्माणक इकाइयों वाली संरचनाओं से उत्पादित होता है? तो पियरे बोर्दियो की बात हो रही है और यहाँ पर किसकी बात हो रही है? एक विशेष प्रकार के पर्यावरण वर्गीय स्थिति की अस्तित्व विशेषताओं वाली भौतिक स्थितियों के निर्माणक संरचनाएं। तो ऐसे ही कुछ समथिंग चीज़ें जिससे कि आ, आ, हमारी जो हैबिट है वो बनती। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? हैबिटस। पहला जो ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन दो सिद्धांतों जो गैर तार्किक सिद्धांतों के रूप में है के मध्य विल्फ्रेडो परेटो ने अंतर स्थापित किया है? आभासी वैज्ञानिक सिद्धांत एवं श्रेष्ठ होते अनुभव सिद्धांत, या फिर वैज्ञानिक सिद्धांत एवं अनुभव सिद्धांत, वस्तुपरक सिद्धांत एवं स्मृतियों के सिद्धांत, या फिर आदर्शात्मक वैज्ञानिक सिद्धांत एवं प्रतिवादों के सिद्धांत। तो यहाँ पर मैं सेकंड ऑप्शन के साथ जाना चाहूँगी, बट मैं इसमें हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सामंजस्य की विधि में सांस्कृतिक लक्ष्यों को स्वीकृत किया गया है और संस्थागत साधनों को अस्वीकृत किया गया है? तो ये मर्टन से क्वेश्चन है, जहाँ पर सांस्कृतिक लक्ष्य तो आपके पास होते हैं लेकिन संस्थागत साधन आप उनको अस्वीकृत करते हो, तो ये क्या हो जाएगा? नवाचार हो जाएगा, इनोवेशन समथिंग अगर होता है तो। अगला प्रश्न है, एल्विन डब्ल्यू गोल्डनर के विचारों में निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिमी समाजशास्त्र के अंतर्राष्ट्रीय विकास का मुख्य दौर गलत है? तो जो ए डब्ल्यू गोल्डनर थे, तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसमें कि इन्होंने बताया था कि एक तरीके से जो समाजशास्त्र है उसका डिक्लाइन होगा। तो किन किन विचारों का डिक्लाइन होगा? तो इन्होंने इसमें पार्सन्सवादी संरचनात्मक प्रकार्यवाद, यानी जो ये स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म है और पार्सन्स का जो विचार है, इसको इन्होंने कहा था कि ये डिक्लाइन करेगा। अगला प्रश्न है, जॉर्ज सिमेल के अनुसार अंतःक्रिया के साधनों में एकरूपता उत्पन्न होती है क्योंकि उन सब में विद्यमान है विनिमय, तार्किक चयन, व्यक्तिवादिता, हित। तो यहाँ पर सिमिल से अगेन क्वेश्चन है और अंतःक्रिया के साधनों में एकरूपता किससे आती है? तो यहाँ पे आएगा विनिमय से, एक्सचेंज से। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ये किसका मत है कि वर्ड मॉडल जाति की गलत एवं विकृत छवि देता है? तो यहाँ पर जो मैं मान रही हूँ वो एम एन श्रीनिवास को मान रही हूँ, बट मैं इसमें श्योर नहीं हूँ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से यह किसका मत है? समाजशास्त्री को अपनी विषय वस्तु सभी मानव क्रियाओं में उपस्थित लगती है, परंतु इन क्रियाओं के सभी पक्ष विषय वस्तु को निर्मित नहीं करते। Erving Goffman, Daniel Lerner, Peter L Berger, Robert K Merton. तो यहाँ पर ये जो कोटेशन है ये संबंधित है पीटर एल बर्जर से। थर्ड जो ऑप्शन है ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस विद्वान ने आश्रम को पड़ाव या विश्राम स्थल कहा है? तो ये आसान सा प्रश्न है, पी एच प्रभु, यहाँ पर जो उत्तर है ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बी एस गुहा के अनुसार भारतीय जनसंख्या कितने प्रजातीय समूहों से बनी है? तो कितने प्रजातीय समूहों में इन्होंने बांटा है? तो सिक्स यानी छः, छः में बांटा है इन्होंने। सेकेंड ऑप्शन जो है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने ग्राम समुदाय में श्रम विभाजन के संदर्भ में पदानुक्रम पारस्परिकता की चर्चा की है? तो श्रम विभाजन, पदानुक्रम, पारस्परिकता, यानी ये जो दो शब्द हैं ये इंडिकेट कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं जजमानी व्यवस्था की बात हो रही है और जजमानी पे काम किया है विलियम वाइजर ने। तो यहाँ पर जो सेकेंड आंसर है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने अलगाव की अवधारणा को पांच मनोवैज्ञानिक घटकों में बांटा है? अलगाव, एलिनेशन को पांच मनोवैज्ञानिक घटकों में बांटा है, तो ये सही उत्तर हो जाएगा एम सीमेन। अगला प्रश्न है, पितृसत्ता का वह रूप जिसमें पितृसत्ता वर्ग और उत्पादक संबंधों के माध्यम से संचालित होती है कहलाता है वर्ग आधारित पितृसत्ता, मार्क्सवादी पितृसत्ता या पूंजीवादी पितृसत्ता या फिर आर्थिक पितृसत्ता। तो एक ऐसा रूप जिसमें जो पैट्रियार्की है, जो पितृसत्ता है, वर्ग और उत्पादक संबंधों के माध्यम से संचालित होती है। तो वर्ग और उत्पादक संबंध यहाँ पर पूंजीवादी पितृसत्ता, थर्ड जो ऑप्शन है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दोहरी चेतना शब्द किसने गढ़ा है? डबल कॉन्शियसनेस। तो डबल कॉन्शियसनेस जो कॉन्सेप्ट है ये संबंधित है डब्ल्यू ई बी डुबायस से। फोर्थ ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक गतिशीलता से अभिप्राय प्रायः व्यक्तियों के एक सामाजिक समूह से दूसरे सामाजिक समूह की ओर गति से है। तो एक सामाजिक समूह से दूसरे सामाजिक समूह की ओर गतिशीलता और सोशल मोबिलिटी की बात हो रही है। यहाँ पर मैं सोरोकिन के साथ में जाना चाहूँगी। फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे राइट होगा।
अगला प्रश्न है, रेसिड्यूज से परेटो का तात्पर्य है। तो रेसिड्यूज, रेसिड्यूज को इन्होंने क्या बताया था, एक तरीके से हमारी भावनाओं की अभिव्यक्ति। तो पहला ही ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, व्यक्तियों के बीच अंतःक्रिया की गुणवत्ता को समझाने के लिए डायड और ट्रायड शब्दों का प्रयोग किसने किया है? तो डायड और ट्रायड शब्द और अंतःक्रिया की बात ये करते हैं जॉर्ज सिमेल। अगला प्रश्न, Hindu achievement in exact science, ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं बी के सरकार। यहाँ पर सेकंड ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा, बिनोय कुमार सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन इमेजिन्ड कम्युनिटीज पुस्तक के लेखक हैं? इमेजिन्ड कम्युनिटीज ये जो पुस्तक है इसके लेखक हैं बेनेडिक्ट एंडरसन, यानी सेकेंड आंसर ऑप्शन यहाँ पर फिर से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई व्यवहार बाध्यकारी प्रकृति का होता है तो इसे सख्ती से लागू किया जाता है, तो इसको हम क्या कहेंगे? रूढ़ियाँ, कानून, जनरीतियाँ या फिर रिवाज। तो ऐसा व्यवहार जो कि कंपलसरी है तो उसको हम क्या कहेंगे? तो कंपलसरी व्यवहार को हम कहते हैं हमेशा रूढ़ियाँ यानी मोर्स। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है ये राइट होगा। अगला प्रश्न है, पुस्तक the Indian middle classes their growth in modern times के लेखक कौन है? तो द इंडियन मिडिल क्लासेस ये जो पुस्तक है ये है बी बी मिश्रा की। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब एक शोधकर्ता पिता और पुत्र के बीच व्यवसायिक स्थिति में परिवर्तन को मापने का प्रयास करता है तो यह किसका अध्ययन है या किस तरीके की गतिशीलता है इसमें पूछा गया है। तो करियर गतिशीलता या पीढ़ीगत गतिशीलता, ऊर्ध्वाधर या फिर व्यवसायिक गतिशीलता। तो पिता पुत्र दो पीढ़ी हो गए ना, तो पीढ़ीगत गतिशीलता सेकंड ऑप्शन जो है ये राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय जनजातियों एवं उनके मुख्य धंधों को लेकर निम्न में से कौन सा युग्म सही है? तो कौन सी जनजाति है और उसका जो जो ऑक्यूपेशन है वो सही है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन देखेंगे तो चेचू जनजाति जो है इसका काम होता है शिकार एवं भोजन संग्रह। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है ये राइट हो जाएगा। तो अभी के लिए हमने 50 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। नेक्स्ट पार्ट इसका जल्दी ही आएगा। तब तक के लिए ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.